नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज का हमारा वीडियो Weight loss सीरीज़ का सेकंड एपिसोड है। अगर आपने मेरा फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे फर्स्ट वीडियो पे जाइए और उसको ध्यान से देखिए और उसको फॉलो करने की कोशिश करिए। अगर उससे जुड़े कुछ सवाल आपके दिमाग में आते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाइए और लिखिए, उसका जवाब देने की मैं पूरी कोशिश करूँगी। दोस्तों, Weight loss करना कोई रॉकेट साइंस नहीं है और ना ही कोई जादू है। ये एक बेसिक साइंस का प्रिंसिपल है। आपको उतनी ही कैलोरी कंज्यूम करनी चाहिए जितनी आपकी बॉडी के लिए ज़रूरी है। अगर आप एक्स्ट्रा कैलोरी लेते हैं तो वो फैट के रूप में आपकी बॉडी में डिपॉजिट हो जाती है और ना ही केवल वो आपका वज़न बढ़ाती है बल्कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ाती है। उससे आपको डायबिटीज़ हो सकता है, हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है, आर्थराइटिस जैसी समस्या भी आ सकती है। आपका गोल क्या होना चाहिए? Weight loss करना या IDEAL WEIGHT होना? एक ऐसा वेट जो कि आपकी बॉडी पे सूट करता हो, जिससे आप अच्छे दिखते हो। अगर आप बहुत ज़्यादा Weight loss कर लेते हैं तो आप अंडर वेट की श्रेणी में आ जाएंगे। वो भी आपके लिए एक अच्छी बात नहीं है, क्योंकि उससे आपको बहुत वीकनेस फील होती है, आप अपना काम नहीं कर पाते, आपकी इम्यूनिटी लो हो जाती है, बहुत सारी परेशानियां खड़ी होती हैं। इसीलिए आपके लिए Weight loss करने से ज़्यादा ज़रूरी है कि आप बस उतना ही वज़न अपना रखें जो आपकी पर्सनैलिटी को सूट करता है और जिसमें आप हेल्दी महसूस करते हैं और जिसमें आप जब भी कोई काम करते हैं तो काम करने में आपका मन लगा रहता है। कुछ लोगों को लगता है कि जब वो अपना Weight loss बहुत ज़्यादा कर लेंगे और बहुत पतले दिखने लगेंगे तो वो उनके लिए अच्छा है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता है। अगर आप बहुत पतले हो जाते हैं और वो आप कैसे करते हैं, डाइटिंग करके आप कम खाने लगते हैं, जिस वजह से आपके शरीर की जो डिमांड होती है, जितनी प्रोटीन चाहिए वो आपको नहीं मिलती है और प्रोटीन सिंथेसिस कम होने की वजह से आपके बाल भी गिरने लगते हैं, आपके चेहरे पे जल्दी झुर्रियाँ पड़ने लगती हैं, आपका इम्यून सिस्टम भी बहुत अच्छा काम नहीं करता है। इसीलिए आपको कोशिश करनी चाहिए कि आपका वेट जो हो वो एक IDEAL WEIGHT हो। अगर आप अंडर वेट के हैं तो इस पे भी मैं एक वीडियो आपको लेके आऊँगी जिससे आपको ये पता चलेगा कि आप अपने वेट को थोड़ा बढ़ा कैसे सकते हैं। आज के वीडियो में आप जानेंगे कि आपका IDEAL WEIGHT क्या होना चाहिए और आपको कितनी कैलोरी कंज्यूम करनी चाहिए Weight loss करने के लिए। लेकिन जो भी कैलोरी आप कंज्यूम करते हैं उसमें आप किस तरह की कैलोरी इस्तेमाल करें जिससे कि आपका Weight loss भी हो और आपको वीकनेस भी फील ना हो।
इस वीडियो को आप पूरा आखिरी तक देखिए। इसमें मैं आपको बताऊंगी एक ऐसे Superfood के बारे में जिससे आपको Weight loss करने में बहुत मदद मिलेगी और वीकनेस बिल्कुल भी महसूस नहीं होगी। IDEAL WEIGHT का कॉन्सेप्ट क्या है? कुछ लोगों को यही नहीं पता कि उनका वज़न कितना होना चाहिए और Weight loss करने के चक्कर में वो अपनी हेल्थ और ख़राब कर लेते हैं। आपका एक IDEAL WEIGHT ही होना चाहिए, जैसे कि कोई छः फीट का है और अगर कोई पाँच फीट का है। अगर छः फीट का इंसान पाँच फीट के इंसान वाला वज़न पाने की कोशिश करेगा तो वो अंडरवेट हो जाएगा, और अगर पाँच फीट वाला इंसान छः फीट वाले की वज़न पाने की कोशिश करेगा तो वो ओवरवेट हो जाएगा। क्योंकि ज़्यादातर लोगों की हाइट पाँच फीट से छः फीट के बीच में रहती है, इसीलिए मैंने इन दोनों एक्सट्रीम कंडीशंस को लिया है। इसमें IDEAL WEIGHT को मेज़र करने का सबसे अच्छा तरीका होता है BMI, जिसको कि बॉडी मास इंडेक्स भी कहते हैं। क्या आप जानते हैं कि WHO भी अपने रिकॉर्ड्स के लिए BMI का इस्तेमाल ही करता है। BMI बॉडी फैट को मेज़र करने का सबसे आसान तरीका है। इससे आप अप्रॉक्सीमेट IDEAL WEIGHT अपना जान सकते हैं। ये मेल, फीमेल, अडल्ट्स और ओल्ड एज में भी सेम तरीके से एप्लीकेबल होता है। लेकिन जब बच्चों की बढ़ती उम्र होती है उस समय मेल और फीमेल का ग्रोथ पैटर्न अलग-अलग होता है, इसलिए इसके चार्ट्स भी अलग-अलग होते हैं। आज जो मैं बताऊंगी वो अडल्ट्स के लिए और ओल्ड एज पर ही एप्लीकेबल है।
सबसे पहले जानते हैं BMI कैसे कैलकुलेट करते हैं। इसके लिए आपको अपनी हाइट मीटर में नापनी पड़ेगी और अपना वजन किलोग्राम में नापना पड़ेगा। इसका फॉर्मूला है BMI equals to weight in kilogram upon height in metre का होल स्क्वायर। अब जानिए आपका BMI कितना होना चाहिए। अगर आपका BMI 18.5 से कम है तो इसका मतलब आप अंडरवेट हैं, आपको अपना वज़न थोड़ा बढ़ा लेना चाहिए। अगर आपका BMI 18.5 से 25 की रेंज के बीच में है, इसका मतलब कि आप IDEAL WEIGHT हैं। अगर आपका BMI 25 से 30 के बीच में है, इसका मतलब है कि आप ओवरवेट हैं। अगर आपका BMI 30 से ज़्यादा है, इसका मतलब आप ओबेसिटी की रेंज में आते हैं। याद रखिए, अगर आप ओवरवेट हैं या ओबेसिटी की रेंज में आते हैं तो आप हाई रिस्क पेशेंट हैं। आपको बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं, जैसे कि high blood pressure, high cholesterol, arthritis, diabetes mellitus, cardiac disease, sleep apnoea etcetera.
अब बात करते हैं आपकी हाइट के हिसाब के अकॉर्डिंग आपका वज़न कितना होना चाहिए। अगर आप पाँच फीट के हैं तो आपका वज़न 43 से 58 केजी के बीच में होना चाहिए। अगर आप पाँच फीट दो इंच के हैं तो आपका वज़न 45 से 61 केजी के बीच में होना चाहिए। अगर आप पाँच फुट सिक्स इंच के हैं तो आपका वज़न 52 केजी से 70 केजी के बीच में होना चाहिए। अगर आप पाँच फुट दस इंच के हैं तो आपका वज़न 58.6 से 79 केजी के बीच में होना चाहिए। बाकी हर हाइट को और हर वेट को हम नहीं बता सकते, इसीलिए बाकी का आप खुद निकाल सकते हैं।
ये अब तक बात हुई आपका वज़न हाइट के हिसाब से कितना होना चाहिए। अब हम बात करते हैं आपके कैलोरी इनटेक की, आपको डेली कितनी कैलोरी लेनी चाहिए, और ये भी डिपेंड करता है आपकी लाइफ स्टाइल पर। आपकी लाइफ स्टाइल क्या है। अब ज़्यादातर लोगों की लाइफ स्टाइल सीडेंट्री है। सीडेंट्री मतलब कि फिज़िकल एक्टिविटी नॉर्मल ही है, वो कोई विगरस काम नहीं करते हैं, बहुत मेहनत वाला काम नहीं करते हैं। कुछ लोगों का अक्सर पूछना होता है कि अपने घर में झाड़ू पोछा कपड़ा खाना पीना सब हम ही करते हैं, तो फिर हमारा वज़न क्यों बढ़ता है? तो ये चीज़ें भी बहुत मेहनत वाले काम में नहीं आती हैं, ये भी एक नॉर्मल लाइफस्टाइल ही है। इसीलिए आपको भी जो लेडीज़ हैं 2000 किलो कैलोरी लेनी चाहिए और जो मेल हैं वो ढाई हज़ार किलो कैलोरी डेली रिक्वायरमेंट पे ले सकते हैं। जिन लोगों को अपना वेट नॉर्मल रखना है और वज़न नहीं बढ़ने देना है उनको ये लेना चाहिए। लेकिन जिन लोगों को अपना Weight loss करना है, वो चाहते हैं कि उनका वज़न थोड़ा कम हो जाए, वो लोग इससे भी कम कैलोरी लेने की कोशिश करें। कैलोरी के बारे में और न्यूट्रिशन के बारे में मैं आपको एक अलग वीडियो बना के दूंगी जिसमें आपको ये पता चल सकेगा कि कौन से फूड में किस तरह की कैलोरी है और आपकी बैलेंस डाइट किस चीज़ से कंप्लीट हो जाएगी। अब आपको बताएंगे एक ऐसे Superfood के बारे में जिससे Weight loss करने में बहुत मदद मिलती है। उसका नाम है Chia seed. अब आप जानना चाहेंगे कि Chia seed में ऐसा क्या है जिससे Weight loss आसानी से किया जा सकता है और इसके क्या फ़ायदे हैं। Chia seed आपके आसपास के किसी भी सुपरमार्केट में ईज़िली अवेलेबल है। Chia seed फाइबर रिच होता है, इससे कॉन्स्टिपेशन में भी मदद मिलती है। Chia seed में एसेंशियल अमीनो एसिड्स पाए जाते हैं जो कि बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। ये प्रोटीन रिच भी होता है जो कि आपके बालों के लिए भी बहुत अच्छा है। Chia seed में फैट में ओमेगा थ्री होता है, ये भी आपके बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। Chia seed में manganese, magnesium, phosphorus, vitamin B one, B two, B three, zinc बहुत कुछ होता है जो कि मिनरल से बिल्कुल भरपूर होता है। Chia seed में एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जिसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टी होती है और ये कैंसर से लड़ने में भी मदद करता है। इतना ही नहीं, Chia seed के बारे में एक फ़ायदा और है और वो ये है कि डायबिटीज़ मलाइटस में ये ब्लड शुगर को भी मेंटेन करने में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और क्रोनिक इंटेस्टाइनल इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ेस भी जिनको होती हैं उसमें भी ये बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है। अब बात करते हैं Weight loss के बारे में। आखिर Chia seed Weight loss कैसे करता है? जब आप यूट्यूब पर देखेंगे तो Chia seed के बारे में लोगों ने बहुत सारी बातें कही हैं। उन्होंने ये कहा है कि सात दिन में आप सात किलो वज़न भी कम कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इतनी जल्दी जल्दी वज़न कम करना किसी भी चीज़ से आसान नहीं है। Chia seed में वाटर को एब्जॉर्ब करने की प्रॉपर्टी होती है, इसलिए जब भी आप Chia seed को खाते हैं, किसी भी रेसिपी की तरह इस्तेमाल करते हैं, तब ये आपकी बॉडी के अंदर जाके बहुत सारा वाटर एब्जॉर्ब कर लेता है और इससे आपको अपना पेट भरा भरा सा लगता है। और जब भी आप कुछ भी खाते हैं उसके बाद तो थोड़ा कम खाने के बाद भी आपको लगता है कि आपका पेट भर गया है, जिस वजह से आपको कैलोरी कम लेनी होती है, आपकी कैलोरी अपने आप ही कम हो जाती है। Chia seed ना कि केवल एक लो कैलोरी फूड है, बल्कि इससे पूरी तरह से आपको एक बैलेंस डाइट सी मिल जाती है। इससे आपका पेट भरा भरा आपको महसूस होता है। Chia seed से Weight loss करना आसान है, इसलिए यूट्यूब पे बहुत सारी ऐसी वीडियोस पड़ी हैं जिसमें तरह तरह की रेसिपीज़ दी गई हैं। आप अपने इंटरेस्ट और अपने टेस्ट के हिसाब से कोई भी रेसिपी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन बस आपको इतना ध्यान रखना है कि आप उसको एक रूटीन में ले आएँ जब भी आप इसकी रेसिपी को ट्राई करते हैं। Chia seed न केवल Weight loss करने में मदद करता है, बल्कि इसके कोई नेगेटिव साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं हैं। लेकिन याद रखिए, कोई भी फूड ऐसा Superfood नहीं होता है जिसमें सब कुछ हो, इसलिए आपको अपने खाने में वैरायटी बना के रखनी चाहिए ताकि कार्बोहाइड्रेट अगर किसी चीज़ में नहीं है तो आप दूसरी चीज़ से ले सकें। किसी चीज़ से प्रोटीन मिल जाए, किसी से एसेंशियल अमीनो एसिड मिल जाए, एक ही चीज़ में सब चीज़ मिलने की संभावना बहुत कम होती है। इसीलिए आपको वैरायटी बना के रखनी चाहिए, इससे आपको बैलेंस डाइट पूरी मिल जाती है।
याद रखिए, Weight loss करने के बारे में कभी भी सात दिन में सात किलो वज़न कम करने के बारे में आप मत सोचिए। वज़न को धीरे धीरे कम करना ही अच्छा होता है। अगर आप बहुत तेज़ी से कम करने की सोचेंगे तो स्ट्रेच मार्क भी बन जाते हैं। स्ट्रेच मार्क पे भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप चाहे तो उसे देख सकते हैं। दोस्तों, क्योंकि ये वीडियो बड़ा हो गया है, इसीलिए अब कुछ और ऐसी फूड और कुछ और ऐसी टेक्निक्स जिससे आप अपना वज़न कम कर सकते हैं, उसके बारे में मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके घर के लोगों को भी इस वीडियो के बारे में पता चल सके।